Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज के सेशन में यहाँ पर जो हम क्वेश्चन देखने वाले हैं टोटली डिफरेंट है। इससे पहले जितने भी क्वेश्चंस किए फ्लोर बेस्ड के, ये क्वेश्चन आपका टोटली डिफरेंट है। तो देखते हैं अभी क्वेश्चन। अच्छा, सबसे पहले तो ये देख लेते हैं कि भाई ये कौन से लेवल का क्वेश्चन है, कब यहाँ पर ऐसे क्वेश्चंस कब पूछे जाते हैं। ऐसे क्वेश्चंस आपके ibps या sbi के po के mains में पूछे जाते हैं। क्लियर, मतलब आप समझ सकते हैं ये क्वेश्चन डिफिकल्टी लेवल हाई होगा। ऊपर से ये ऐसे क्वेश्चंस बनाने में आपको पाँच से छः मिनट का समय लग जाता है, क्योंकि क्वेश्चन जो है काफी बड़ा है। चलिए सबसे पहले इंफॉर्मेशन पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इंफॉर्मेशन दिए Shivam, Bhavya, Priya, Ankita, Aastha, Shivani, Bhanu and Pooja, eight people are living on nine different floors of a building. अब क्वेश्चन डिफरेंट कैसे है तो देखिए, पर्सन दिए हैं आठ और फ्लोर्स दे दिए नौ, ठीक है। तो यहाँ पर डिफरेंस तो अब दिखा हमको, ठीक है, क्योंकि अभी तक तो जितने भी थे कि भाई आठ फ्लोर था तो आठ लोग थे, सात फ्लोर था तो सात लोग थे, नौ फ्लोर था तो नौ लोग थे, बट यहाँ पर नौ फ्लोर है बट आठ लोग हैं। The lowermost floor of the building is ground floor and the floor above it is, uh, above the ground floor is number one and so on till the topmost floor is number eight. अभी तक क्या था कि ग्राउंड फ्लोर को हम वन ले लेते थे, पर इसमें क्लियर बोल दिया है ग्राउंड फ्लोर जो होगा वो यहाँ पर ग्राउंड, लोअर मोस्ट फ्लोर जो होगा उसको हम बोलेंगे ग्राउंड फ्लोर, उसके ऊपर वन, तो टॉप मोस्ट फ्लोर जो होगा उसका नंबर हो जाएगा एट। इसका यही मतलब हुआ कि टोटल नाइन फ्लोर्स हैं। सबसे पहले यहाँ पर नंबरिंग कर ले, नंबरिंग कर लेते हैं, eight seven six five four three two one, और एक ग्राउंड फ्लोर है उसको हम ले लेते हैं जीरो, तो एक और यहाँ पर बना लेते हैं, ये हो गया जीरो। जब भी आपके पास ऐसे क्वेश्चंस, जब भी आप mains में एग्जाम दिलाने जाते हैं, ठीक है, तो टेबल जब बनाते हैं तो कम से कम दो से तीन केस यहाँ पर लेकर चलिए, हमेशा दो से तीन केस। तो यहाँ पर फर्स्ट केस लूंगा, यहाँ पर मैं सेकंड केस लूंगा। अच्छा, आगे क्या लिखा हुआ है इसको देखते हैं। अमोंग this question पे आ जाइए, among this nine floor there is a vacant floor in the building. तो ऑब्वियस सी बात है vacant floor तो हो गई, क्योंकि नौ लोग, नौ फ्लोर है, आठ लोग है, तो एक vacant floor है जिसमें कोई भी नहीं रहेगा, मतलब खाली फ्लोर है एक। Each one of them like different brands of cloth, तो अलग अलग ब्रांड्स के नेम्स दे दिए हैं क्लोथ्स के, अलग अलग लोग अलग अलग ब्रांड के क्लोथ्स लाइक करते हैं। चलिए, तो इंफॉर्मेशन इतना था, एक vacant floor है हमारे पास, आठ लोग हैं, नौ फ्लोर हैं और आठ पर्सन जो है वो अलग अलग ब्रांड के क्लोथ्स लाइक करते हैं। बस यहाँ तक इंफॉर्मेशन, इसको पढ़ने में ज्यादा टाइम यहाँ पर वेस्ट नहीं करना है। चलिए क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होगा, तो क्वेश्चन देखने स्टार्ट करते हैं। There are four person who live between the one who likes Calvin Klein and Ankita. तो Calvin Klein जो भी पर्सन लाइक करता है और जो अंकिता है उसके बीच में चार पर्सन रहता है। अंकिता के बाद लिखा हुआ है who lives immediately below the one who likes Gucci. तो जो पर्सन गुशी लाइक करता है उसके जस्ट नीचे इमीडिएटली बिलो कौन रहेगी, अंकिता। और अंकिता और जो पर्सन कैल्विन क्लाइन लाइक करता है उनके बीच में चार पर्सन रहेंगे। तो सबसे पहला हिंट, क्योंकि हिंट तो बनाना ही पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर हमको तो नहीं पता है कि अंकिता कौन से फ्लोर में है या कैल्विन क्लाइन कौन से फ्लोर में है या गुशी जो पर्सन लाइक करता है वो कौन से फ्लोर में है, ये हमको नहीं पता है। तो पहला हिंट मेरा कुछ इस तरीके से बनेगा कि भाई कोई पर्सन है जो गुशी लाइक करता है, क्लियर। इसके जस्ट नीचे कौन रहेगी तो वो है अंकिता, क्योंकि लिखा हुआ है कि अंकिता गुशी जो भी लाइक करता है उसे इमीडिएटली बिलो रहती और अंकिता और जो पर्सन कैल्विन क्लाइन लाइक करता है उनके बीच में चार पर्सन है। तो जो पर्सन कैल्विन क्लाइन लाइक करता है उसकी बात कर रहे हैं। अब देखो सबसे पहली बात यह है, इससे पहले वाले जितने भी क्वेश्चंस किए ना उसमें नंबर ऑफ फ्लोर्स और नंबर ऑफ पर्सन सेम थे, मतलब आठ फ्लोर था तो आठ पर्सन, सात था तो सात, बट इसमें नौ फ्लोर है, आठ लोग हैं, एक Vacant floor है। अब क्या होगा, चार पर्सन, इसका ये मतलब हुआ कि अंकिता और कैल्विन क्लाइन के बीच में चार फ्लोर, तो ऐसा नहीं है। अंकिता और कैल्विन क्लाइन के बीच में चार फ्लोर भी हो सकता है और पांच फ्लोर भी हो सकता है। पांच फ्लोर कैसे, मान लो भाई एक वैकेंट आ गया इनके बीच में तो क्लियर। तो अब हम ये नहीं बोल पाएंगे कि अंकिता और कैल्विन क्लाइन के बीच में एल अंकिता और कैल्विन क्लाइन के बीच में यहाँ पर चार फ्लोर होगा, ये हम नहीं बोल पाएंगे, क्लियर। तो अंकिता और कैल्विन क्लाइन के बीच में पांच फ्लोर भी हो सकते हैं और चार फ्लोर भी हो सकते हैं। जैसे अगर मान लो भाई अंकिता है कोई फ्लोर में, मान लो एट्थ फ्लोर में अंकिता है और कैल्विन क्लाइन ले लेते हैं जो यहाँ पर थर्ड फ्लोर में, ठीक है। इनके बीच में कितने लोग हुए, तो फोर्थ, फाइव, सिक्स, सेवन, चार लोग हुए। बट मान लो ये वैकेंट होगा तो ये फ्लोर अगर वैकेंट होगा तो कितने लोग रहे यहाँ पर, तीन लोग। इसीलिए दो केस हो सकता है, मान लो ये चारों के चारों में पर्सन रहे, या फिर ये भी हो सकता है कि इनके बीच में पांच फ्लोर रहे, अंकिता नाइन्थ फ्लोर में आ जाए, ये भी एक पॉसिबिलिटी है, क्लियर। तो यहाँ पर बोलने का मतलब ये है फ्लोर अभी डिसाइडेड नहीं है, बस ये एग्जाम्पल के लिए था कि इनके बीच में पांच फ्लोर भी हो सकते हैं, चार फ्लोर भी हो सकते हैं, तो ये दोनों एक पॉसिबिलिटी है। तो अब हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ पर्सन्स और नंबर ऑफ फ्लोर को सेम लेकर नहीं चलेंगे, इससे पहले लेकर चलते थे बट इसमें नहीं लेंगे। तो अंकिता और कैल्विन क्लाइन के बीच में चार पर्सन है, बट फ्लोर पांच है कि चार ये हमको नहीं पता। तो पहला हिंट हमारा बन गया। चलिए आगे क्या लिखा है, Shivani lives immediately above the one who likes Lacoste. जो भी पर्सन लैकोस्टे ब्रांड लाइक करता है उसके जस्ट ऊपर कौन रहती है, शिवानी। तो सेकेंड हिंट हमारा बनेगा, तो शिवानी ऊपर रहेगी, किसके ऊपर रहेगी, जो पर्सन लैकोस्टे लाइक करता है, तो लैकोस्टे ले लिया मैं, ठीक है। जितने भी यहाँ पर ब्रांड्स रहेंगे कंफ्यूज ना हो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसको ब्रैकेट में लेके चलेंगे, ठीक है, और जो नाम रहेगा उसको हम ब्रैकेट में नहीं लिखेंगे। अब ये हमारा हिंट हो गया कि शिवानी के जस्ट नीचे लैकोस्टे या लैकोस्टे के जस्ट ऊपर शिवानी। चलो आगे लिखा है, there are four person who live between the one who likes Louis and Aastha. तो जो भी पर्सन लुइस ब्रांड का क्लोथ लाइक करता है और जो पर्सन आस्था है उनके बीच में चार लोग हैं। तो फिर से वही बात हुई, थर्ड हिंट हमारा बनेगा कि भाई आस्था कौन से फ्लोर में है ये तो हमको नहीं पता है, तो हिंट बनाना पड़ेगा। तो मान लो आस्था जो है ऊपर है, तो चार पर्सन इनके बीच में होने के बाद यहाँ पर कौन आ जाएगा, जो पर्सन लुइस लाइक करता है। या फिर आस्था अगर मान लो भाई ऊपर है, सॉरी नीचे है, तो लुइस जो है वो ऊपर आ जाएगा। ठीक है। अच्छा, फर्स्ट हिंट जो बनाया है इसमें भी अंकिता और कैल्विन क्लाइन के बीच की अगर बात करें तो दोनों में से कोई भी ऊपर और कोई भी नीचे रह सकता है। ये हमको नहीं बोला गया है कि अंकिता ऊपर होंगे और कैल्विन क्लाइन नीचे। कैल्विन क्लाइन अगर ऊपर हुआ तो अंकिता नीचे आ जाएंगी और उसके रिस्पेक्ट में घोषी जो है वो भी नीचे आ जाएंगे। क्लियर। तो इसका ये मतलब हुआ, दोनों साइड एरो डाल रहा हूँ, ये खुद के लिए डाल रहा हूँ, तो ये आप भी यहाँ पर फॉलो कर सकते हो। ये दोनों साइड एरो का मतलब ये हुआ कि कोई भी कहीं हो सकता है, अगर अंकिता ऊपर तो कैल्विन क्लाइन नीचे, कैल्विन क्लाइन ऊपर तो अंकिता नीचे, और अंकिता के रिस्पेक्ट में घोषी जो है वो अंकिता के ऊपर होगी। ठीक है। और यहीं पर अगर आस्था और लुइस की बात करूं, जो भी पर्सन लुइस लाइक करता है उनके बीच में भी चार पर्सन है। चार पर्सन है, इसका ये मतलब नहीं है कि चार फ्लोर है, पांच फ्लोर भी हो सकते हैं, इनके बीच में भी वैकेंट आ सकता है। क्लियर। चलो नेक्स्ट देखते हैं। The one who lives on floor number one is likes Calvin Klein. ये डायरेक्ट स्टेटमेंट है। एक डायरेक्ट स्टेटमेंट होता है, एक इनडायरेक्ट स्टेटमेंट होता है। सॉल्यूशन में हम डायरेक्ट स्टेटमेंट पुट करते चलते हैं, तो यहाँ पर जो भी हमने हिंट बनाया वो सारे इनडायरेक्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि इसको हमने अभी तक पुट नहीं कर पाए, क्योंकि हमको कहीं से भी डायरेक्टली नहीं पता चला कि कौन कहाँ पर रहेगा। बट ये पता चल गया कि जो फर्स्ट फ्लोर में है वो पर्सन क्या लाइक करता है, तो है कैल्विन क्लाइन। अब देखो फर्स्ट फ्लोर में कैल्विन क्लाइन वाला पर्सन रहेगा, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर लिख देता हूँ फर्स्ट फ्लोर में सी के। वैसे सेकंड केस में भी मैं फर्स्ट फ्लोर में रख देता हूँ सी के, क्योंकि हमको तो नहीं पता ना कौन सा केस होगा। अब देखो दो केस में लेकर चल रहा हूँ अभी के लिए, तो दो केस लेकर चल रहा हूँ। अगर आप अभी देखेंगे तो भाई एक केस में भी काम चल जाएगा, सी के को एक ही जगह रखना है। बट जब आप मेंस का एग्जाम दिलाते हैं ना, तो दो से तीन केस के बिना आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। एक केस में बनाना स्टार्ट करेंगे तो आप बहुत कंफ्यूज जाएंगे, आपको दूसरा तीसरा केस की जरूरत पड़ेगी। इसीलिए एक आदत डाल लीजिए, जब भी आप मेंस का यहाँ पर एग्जाम दिलाते हैं या मेंस लेवल के क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करते हैं, दो से तीन मिनिमम दो केस तो लेकर चलिए। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर दो केस लेकर चल रहा हूँ, पैरेलली मैं इसको लिखते चलूंगा, मेरा टाइम काफी बच जाएगा। तो सी के सी के दोनों साइड मैंने लिख लिया। अब कैल्विन क्लाइन से रिलेटेड मेरा फर्स्ट हिंट है, जिसको अगर मैं पुट कर सकता हूं तो करके देखता हूं। अब देखो कैल्विन क्लाइन यहाँ पर फर्स्ट में है, तो मैंने कहा कि अंकिता कहीं भी हो सकती है भाई, चार फ्लोर भी इनके बीच में हो सकता है, पांच फ्लोर भी इनके बीच में हो सकता है, इसीलिए अभी इस हिंट को यहाँ पर छोड़ देते हैं, क्योंकि जब तक आपको ये ना पता चल जाए vacant floor कौन सा है तब तक हम अंकिता को पुट नहीं कर पाएंगे, तो इसको अभी छोड़ देते हैं।
आगे क्या लिखा, Pooja lives on ground floor, ये भी मेरा क्या हो गया भाई, डायरेक्ट स्टेटमेंट। देखो डायरेक्ट स्टेटमेंट कम है, इनडायरेक्ट स्टेटमेंट ज्यादा है। इस क्वेश्चन को जब आप सॉल्व करेंगे तो यही देखेंगे डायरेक्ट स्टेटमेंट कम, अ, कम है, इनडायरेक्ट स्टेटमेंट ज्यादा है। तो हिंट यहाँ पर प्रॉपरली बनाएंगे, एक एक लाइन प्रॉपरली पढ़ेंगे, एक भी लाइन स्किप नहीं करेंगे, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस में अगर एक भी लाइन आप स्किप करते हैं तो आपके पसीने छूट जाएंगे वो लाइन ढूंढने में, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बड़ा है। जब कंप्यूटर स्क्रीन में आप देखेंगे ना, ये क्वेश्चन आपको काफी बड़ा लगेगा जब आप एग्जाम या फिर एस टीज दिला रहे हो, ठीक है। तो एक भी लाइन स्किप करना मतलब, या एक भी लाइन छूट जाना, गलती से भी अगर छूट गया तो उस लाइन को नहीं ढूंढ पाएंगे, और ढूंढेंगे भी तो आपको काफी सारा टाइम वेस्ट करना पड़ेगा। वो टाइम बचाने के लिए आपको एक एक लाइन प्रॉपरली पढ़ना है और यही आपका अप्रोच होना चाहिए। Pooja lives on ground floor, ये दिखा है तो ग्राउंड फ्लोर मतलब जीरो, तो मैं डायरेक्ट क्या कर देता हूँ भाई, पूजा को यहाँ पर मैं फिट कर देता हूँ ग्राउंड फ्लोर में। दोनों ही केस में पूजा को मैंने फिट कर दिया। देखो अभी एक केस में भी बन सकता है, बट दो केस में लेकर चल ही रहा हूं ताकि आगे मुझे जरूरत पड़े तो फिर से मेरा टाइम यहाँ पर वेस्ट ना हो। चलिए आगे क्या लिखा है, Shivani lives on odd number floor who doesn't like Nike. मतलब शिवानी ऑड फ्लोर में रहेगी और क्या लाइक नहीं करती, नाइक। तो मैं क्या करूंगा, फोर्थ हिंट कुछ इस तरीके से बनाता हूं कि जो शिवानी है, ठीक है, जो शिवानी है वो ऑड फ्लोर में रहेगी। ऑड कौन कौन सा है, वन थ्री फाइव सेवन, यहाँ ये चारों फ्लोर में रह सकती। शिवानी क्या लाइक नहीं करती, तो वो नाइक लाइक नहीं करती। तो मैंने यहाँ पर लिख लिया कि शिवानी वन थ्री फाइव सेवन में रह सकती है और नाइक लाइक नहीं करती। वन थ्री फाइव सेवन इसलिए क्योंकि वो ऑड फ्लोर में रहेगी। चलिए आगे की अगर बात करें, आगे क्या लिखा हुआ है, आगे लिखा है कि देयर इज, यहाँ पर क्वेश्चन पे आइए, तो there is only one floor between Bhanu's floor and the vacant floor. तो जो पर्सन भानु है और एक वैकेंट फ्लोर है उनके बीच में एक फ्लोर है, ठीक है। अब इसको हिंट कुछ इस तरीके से बनाएंगे, पांचवा हिंट मेरा ऐसा बनेगा कि भाई भानु जो है वो ऊपर भी हो सकता है नीचे भी। मान लो भानु ऊपर है तो एक फ्लोर बीच में आएगा, उसके बाद वैकेंट फ्लोर आएगा। वैकेंट को मैं वी से डिनोट कर रहा हूं, और अगर वैकेंट फ्लोर ऊपर है तो भानु जो है वैकेंट के जगह आ जाएगा, बट इन दोनों के बीच में एक फ्लोर ही रहेगा, ये कंफर्म है। क्लियर। तो भानु और वैकेंट फ्लोर वी के बीच में एक फ्लोर है, भानु ऊपर भी हो सकता है नीचे भी हो सकता है। चलो आगे क्या लिखा हुआ है, द नंबर, क्वेश्चन पे आ जाइए यहाँ पर, the number of person living between Shivam and the one who likes American Eagle is same as the number of person living between Shivam and the one who likes Nike. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, ऐसे स्टेटमेंट आपको काफी बार देखने मिलेगा और हमने जितने भी क्वेश्चंस किए मैक्सिमम क्वेश्चन में ये स्टेटमेंट यूज हुआ है। इस स्टेटमेंट का मतलब मैंने एक्सप्लेन किया था कि भाई जब भी ऐसे स्टेटमेंट आएंगे एक कॉमन पर्सन दिया जाएगा। तो जैसे इसमें शिवम है, दोनों में देख लो, Shivam and American Eagle same as number of person between Shivam and नाइक। तो शिवम और नाइक जो भी पर्सन लाइक करता है और शिवम और अमेरिकन ईगल के बीच में सेम नंबर ऑफ पर्सन होना चाहिए। इस हिंट कुछ इस तरीके से समझते हैं, क्लियर, इसको थोड़ा प्रॉपरली समझते हैं कि शिवम जो है हमेशा याद रखना जब भी ऐसा स्टेटमेंट आएगा जो भी कॉमन रहेगा वो बीच में आ जाएगा। अब मान लो अमेरिकन ईगल वाला पर्सन ऊपर है और अमेरिकन ईगल और शिवम के बीच में मान लो एक पर्सन है, तो जो नाइक लाइक करेगा वो नीचे आ जाएगा और इनके बीच में भी कितने पर्सन रहेंगे, एक। तो तभी हम बोलेंगे कि शिवम और अमेरिकन ईगल के बीच में उतने ही पर्सन है जितने शिवम और नाइक के बीच में। मान लो इनके बीच में दो पर्सन है तो इनके बीच में भी दो पर्सन जो आएंगे शिवम और नाइक के बीच में। तीन है तो तीन, जीरो है तो जीरो। बट अमेरिकन ईगल और नाइक में कोई भी ऊपर और कोई भी नीचे आ सकता है, ये याद रखेंगे। अगर अमेरिकन ईगल ऊपर है तो नाइक नीचे, नाइक ऊपर है तो अमेरिकन ईगल यहाँ पर नीचे, ठीक है। बट शिवम जो है वो बीच में रहेगा, क्योंकि ये नहीं पता है ना कि अमेरिकन ईगल ऊपर है शिवम के कि नाइक ऊपर है, ये हमको नहीं पता है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर हमारा हिंट बनेगा। चलिए आगे क्या लिखा हुआ है, आगे लिखा हुआ है there are five floor between the one who likes huge boss and Pooja. तो जो भी पर्सन ह्यूज बॉस लाइक करता है और एक पर्सन है पूजा, उनके बीच में कितने फ्लोर है, पांच फ्लोर। हमको पता है कि पूजा जो है वो ग्राउंड फ्लोर में, ये कंफर्म था। तो पूजा ग्राउंड फ्लोर में है तो पांच फ्लोर हम बीच में छोड़ देते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, ये पांचों फ्लोर बीच में आ जाएंगे। तो ह्यूज बॉस किस में आएगा, तो वो है सिक्स फ्लोर। तो सिक्स फ्लोर में मैं डायरेक्ट एच बी लिख देता हूँ, शॉर्ट में लिखेंगे हम, तो एच बी जो है वो सिक्स फ्लोर में आ जाएगा। देख लीजिए पूजा और ह्यूज बॉस के बीच में पांच फ्लोर आ गए। पांच फ्लोर की बात की, पांच पर्सन नहीं किए, क्लियर, इसीलिए हम डायरेक्ट ह्यूज बॉस को पुट कर दिए। पांच पर्सन बोलता तो यहाँ पर फिर से पॉसिबिलिटी बनता। चलो तो ये हमारा कंप्लीट हो गया यहाँ तक का स्टेटमेंट। नेक्स्ट लिखा है, यहाँ पर आ जाइए, Shivam doesn't live on floor above Shivani floor. इसका ये मतलब हुआ शिवम जो है शिवानी के किसी भी फ्लोर के ऊपर नहीं रहेगा, मतलब शिवानी जहां भी रहेगी उसके ऊपर कहीं पर भी फ्लोर में नहीं रहे। इसका यही मतलब निकल के आता है शिवानी के नीचे कहीं ना कहीं कौन होगा, शिवम। तो देखो फोर्थ वहां पर हमारा फोर्थ जो था हिंट में वन थ्री फाइव सेवन में शिवानी थी और शिवानी के नीचे, तो मैं यहीं पर हिंट बना लेता हूँ, शिवानी के नीचे एरो डाल दिया, शिवम कहीं ना कहीं होगा, अलग से लिखने की जरूरत नहीं है, मैंने ये लिख दिया शिवानी के नीचे शिवम कहीं पर भी रहेगा बट ऊपर नहीं रहेगा, क्लियर। तो शिवम ऊपर रहे, नीचे रहेगा बट इमीडिएट भी हो सकता है, उससे दो नीचे भी हो सकता है, तीन नीचे, एक नीचे, कहीं पर भी हो सकता है, बट नीचे रहेगा, ऊपर नहीं होगा, क्लियर। चलिए आगे क्या लिखा है, Ankita neither likes American Eagle nor Nike. Ankita जो है अमेरिकन ईगल और नाइक लाइक नहीं करता, ये हमको बोल दिया है। अब अंकिता कहां पर है, तो फर्स्ट हिंट में अगर आप देखें तो अंकिता है, तो मैं बस यहां पर क्रॉस कर देता हूं, लिख देता हूं अंकिता अमेरिकन ईगल ए ई और नाइक, ये दोनों लाइक नहीं करेगी। कौन, अंकिता। अलग से यहां पर हिंट बनाने की जरूरत नहीं, हिंट में ही हिंट बना देते हैं, क्लियर, टाइम बचेगा। चलिए उसके बाद क्या बोला गया, There are, question पे आ जाइए यहाँ पर, there are more than three floor between the floor on which floor the one who likes huge boss and Bhanu. तो जो भी पर्सन ह्यूज बॉस लाइक करता है और एक पर्सन है भानु, इनके बीच में तीन से ज्यादा फ्लोर होंगे। तीन से ज्यादा फ्लोर मतलब मिनिमम चार हो सकते हैं, पांच हो सकता है, छह हो सकता है, बट मिनिमम कितना होना चाहिए, चार तो होना चाहिए। मोर देन थ्री का मतलब क्या हुआ, चार, चार या फिर पांच या फिर छह, तीन से ज्यादा। अब हमको पता है कि भाई ह्यूज बॉस जो है वो सिक्स फ्लोर में है, ठीक है, तो भानु कौन से फ्लोर में आएगा, तो देखो भानु ऊपर तो आएगा नहीं, नीचे ही रखना पड़ेगा क्योंकि ऊपर तो दो ही फ्लोर बचे हैं, तो चार तो मिनिमम होना चाहिए। तो फाइव फोर थ्री टू, ये चार तो बीच में आ गए, मिनिमम इतना तो हो गई। तो भानु के लिए दो जगह होता है, फर्स्ट फ्लोर और यहाँ पर ग्राउंड फ्लोर। ग्राउंड फ्लोर में हम रख नहीं सकते क्योंकि पूजा है, इसलिए भानु फर्स्ट फ्लोर में आएगा, तो भानु फर्स्ट फ्लोर में रख देते हैं। दोनों ही केस में भानु को मैं फर्स्ट फ्लोर में रख दिया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हमको पता है भानु और ह्यूज बॉस के बीच में चार, तीन से ज्यादा फ्लोर है, मतलब चार या फिर पांच, तो यहाँ पर पांच तो होगा नहीं, इसलिए यहाँ पर चार हो जाएगा। तो फर्स्ट में आ जाएगा भानु। अब भानु से रिलेटेड हिंट है हमारे पास फिफ्थ हिंट। अब जो जिसके बारे में यहाँ पर हमको सॉल्यूशन में पता चलते जाता है उससे रिलेटेड यहाँ पर हिंट यहाँ पर पुट करते जाइए। अब यहाँ पर फिफ्थ अगर आप देखेंगे, फिफ्थ हिंट नीचे देखिए, फिफ्थ हिंट भानु और वैकेंट फ्लोर के बीच में यहाँ पर एक फ्लोर था। अब भानु क्योंकि फर्स्ट में है इसलिए वैकेंट ऊपर जाएगा, तो एक फ्लोर बीच में कौन सा आएगा, सेकंड, तो वैकेंट कौन सा होगा, थर्ड। तो थर्ड जो है वो वैकेंट फ्लोर पता चल गया हमको। अब जब Vacant floor third है ये पता चल गया तो मैं फर्स्ट हिंट को आसानी से पुट कर दूंगा। अब देखिए केल्विन क्लाइन और अंकिता में कोई ऊपर कौन नीचे हो सकता था, बट केल्विन क्लाइन क्योंकि फर्स्ट में है इसलिए अंकिता तो नीचे नहीं आ पाएगी, क्लियर, क्योंकि फर्स्ट में तो ऑलरेडी केल्विन क्लाइन है, तो अंकिता ऊपर ही होगी। और कितने ऊपर, चार पर्सन ऊपर, तो एक पर्सन सेकेंड फ्लोर, एक पर्सन फोर्थ फ्लोर, एक पर्सन फिफ्थ फ्लोर और एक पर्सन सिक्स्थ फ्लोर। इसका मतलब ये हुआ अंकिता कहाँ आएगी, सेवेंथ फ्लोर में। तो यहां पर मैं रख लिया अंकिता। इस केस में, सेकंड केस में भी अंकिता कहाँ आएगी, सेवेंथ फ्लोर में। तो अंकिता को मैंने सेवेंथ फ्लोर में फिक्स कर दिया। और अंकिता के ऊपर वो पर्सन रहेगी जो गुशी लाइक करती है, तो गुशी कौन से फ्लोर में होगी भाई जो लाइक करती है, वो हो जाएंगी एट्थ में। तो एट्थ में मैंने गुशी फिक्स कर दिया, क्लियर। चलिए इतना पता चल गया। और एक चीज ये था कि अंकिता और नाइक, अंकिता जो है अमेरिकन ईगल और नाइक लाइक नहीं करेगी। फर्स्ट हिंट कंप्लीट हो गया। अब अंकिता सेवेंथ फ्लोर में, मैं यहाँ पर क्या कर देता हूँ, क्रॉस कर देता हूँ कि यहाँ पर अमेरिकन ईगल और नाइक ये दोनों नहीं आएंगे, क्लियर। तो सेवेंथ फ्लोर में अमेरिकन ईगल और नाइक नहीं आ सकते। तो मेरा यहाँ पर कौन सा, ये कौन सा हिंट कंप्लीट हो गया, तो वो है fifth hint and first hint, दोनों को मैंने क्रॉस कर दिया। अब दोबारा देखने की जरूरत नहीं है।
अब आगे क्या लिखा है उसको पढ़ लेते हैं, फिर यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे, मतलब हिंट पुट करना स्टार्ट करेंगे। लास्ट लाइन लिखा है उसको देख लेते हैं, Aastha neither likes Calvin Klein nor Hugo Boss. तो आस्था कैल्विन क्लाइन और ह्यूज बॉस लाइक नहीं करेगी। कैल्विन क्लाइन तो ऑलरेडी हमको पता चल गया कि वो भानु के लिए है, ठीक है, भानु लाइक करता है। तो मैं क्या करूंगा, जहां पर ह्यूज बॉस है यहाँ पर मैं क्रॉस कर देता हूँ सिक्स फ्लोर में, यहाँ पर कौन नहीं आएगी, आस्था। तो यहाँ पर मैंने पुट कर लिख दिया कि आस्था जो है वो सिक्स फ्लोर में नहीं आएगी। अब आस्था सिक्स फ्लोर में नहीं आएगी, ये फिक्स हो गया। अमेरिकन ईगल और नाइक सेवेंथ फ्लोर में नहीं आएंगे, ये भी फिक्स हो गया, ठीक है। अब देखो कौन कौन सा हिंट बचा है ये देख लेते हैं। अब second hint, third hint, fourth hint और सिक्स्थ हिंट, यही बचा है, ठीक है। अब शिवानी से रिलेटेड मेरा हिंट है कि शिवानी वन थ्री फाइव सेवन में ही रह सकती है। अब इसको पुट करते हैं, शिवानी वन में तो रहेगी नहीं क्योंकि भानु है, थ्री वैकेंट है तो थ्री में भी शिवानी नहीं रहेगी, फाइव में हो सकती है शिवानी बट सेवन में नहीं होगी क्योंकि अंकिता है। तो शिवानी के लिए जगह कौन सा बचा है, तो वो है फिफ्थ फ्लोर। तो शिवानी जो है वो फिफ्थ फ्लोर में आ जाएगी, तो मैं यहाँ पर शिवानी को फिक्स कर देता हूँ। दोनों ही केस में शिवानी फिफ्थ फ्लोर में आ जाएगी। बहुत आसानी से यहाँ पर हमने पता लगा, लगा लिया कि भाई शिवानी फिफ्थ फ्लोर में होगी, ठीक है। अब शिवानी जो है वो फिफ्थ फ्लोर में है, ये फिक्स हो गया। शिवानी से रिलेटेड मेरा सेकंड हिंट था जिसमें हमको पता था कि शिवानी के जस्ट नीचे वो पर्सन होगा जो लेकोस्टे लाइक करता है। इसका मतलब फोर्थ फ्लोर में कौन पर्सन रहेगा जो लेकोस्टे लाइक करता है। चलिए ये भी यहाँ पर हमारा फिक्स हो गया, इसको भी रख दिए। दोनों केस बराबर चल रहा है, साथ में चल रहा है, सही चल रहा है, अभी तक कोई भी केस एलिमिनेट नहीं हुआ है। दोनों केस यहाँ पर दो केस की अभी तक जरूरत भी नहीं पड़ी है, बट कहीं ना कहीं जरूरत पड़ सकती है। क्लियर। चलो आगे क्या है, अब क्वेश्चंस यहाँ पर हमने पूरा पढ़ लिया, तो क्वेश्चन हमने बहुत ध्यान से पढ़ा, एक भी लाइन यहाँ पर हमने स्किप नहीं किया और एक भी लाइन यहाँ से हमारा नहीं छूटा है। तो हम बोल सकते हैं अब सिर्फ हिंट के भरोसे यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन फिर से देखने की जरूरत नहीं है। चलो सेकंड हिंट भी यहाँ पर मेरा कंप्लीट हो गया, तो मैं सेकंड हिंट को भी कैंसिल कर देता हूँ। अब आएंगे फोर्थ हिंट में। तो फोर्थ हिंट में हमको पता है कि शिवानी जो है वो नाइक लाइक नहीं करेगी और शिवानी जो है वन थ्री फाइव सेवन में ही रह सकती थी, तो फाइव फिक्स हो गया। और शिवानी के नीचे कौन है, तो वो है शिवम। अब ये चीज देखते हैं। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, फिफ्थ फ्लोर में नाइक नहीं आ सकता तो मैं फिफ्थ में नाइक कैंसिल कर देता हूँ। भाई फिफ्थ में नाइक नहीं आएगा क्योंकि शिवानी नाइक लाइक नहीं करेगी। दोनों ही केस में शिवानी जो है वो फिफ्थ फ्लोर में है, ठीक है। अब शिवानी के नीचे कहीं ना कहीं कौन रहेगा, शिवम। फोर्थ फ्लोर में देखो शिवानी के नीचे शिवम रहेगा। अब दो केस यहाँ पर हम लेकर चलेंगे। शिवानी के नीचे कौन कौन सा खाली फ्लोर है, तो एक फोर्थ फ्लोर है और एक सेकंड फ्लोर है। तो मैं क्या करूंगा, एक बार शिवम को रख देता हूं फोर्थ में और एक बार शिवम को रख देता हूं सेकंड में। तो अब देखो, अब दो केस की तो जरूरत पड़ी, एक ही केस में अगर हम सॉल्व करते रहे ना तो कंफ्यूज हो जाएंगे, उससे अच्छा है कि भाई हम दो केस यहाँ पर लेकर चलें। तो एक बार शिवम को फोर्थ में रख लिया, एक बार शिवम को सेकंड में रख लिया। अब शिवम से रिलेटेड मेरा सिक्स्थ हिंट है, ठीक है, फोर्थ हिंट भी कंप्लीट हो गया पूरा। सिक्स्थ हिंट में ये था, शिवम के ऊपर अमेरिकन ईगल या नाइक आएगा और नीचे भी अमेरिकन ईगल और नाइक, कोई ना कोई एक ऊपर और कोई ना कोई एक नीचे होंगे। और शिवम और अमेरिकन ईगल के बीच में जितने पर्सन्स होंगे उतने ही नाइक और शिवम के बीच में भी होंगे। अब अगर मैं फर्स्ट केस की बात करूं ना, तो देखो फर्स्ट केस में ध्यान दो, शिवम जो है वो फोर्थ में है। अगर मैं यहाँ पर नाइक के बारे में सोचूं कि नाइक अगर ऊपर रख सकूं तो नाइक के लिए देखो एक भी जगह नहीं है, ठीक है। नाइक फिफ्थ में नहीं आ पाएगा क्योंकि यहाँ पर कौन है, शिवानी है, नाइक नहीं आ पाएगा। सिक्स्थ में तो ऑलरेडी एच भी है, नाइक नहीं आ पाएगा। सेवेंथ में भी नाइक नहीं आ पाएगा क्योंकि अमेरिकन ईगल और नाइक यहाँ तो दोनों ही नहीं आ सकते, अमेरिकन ईगल और नाइक, ठीक है। और एट्थ में ऑलरेडी गुशी है, तो इसका ये मतलब हुआ शिवम के ऊपर किसी ना किसी को तो बैठाना था, अमेरिकन ईगल या फिर नाइक, और नाइक आएगा ही नहीं कहीं पर, तो यहाँ पर कौन आएगा, अमेरिकन ईगल। अब अमेरिकन ईगल और शिवम के बीच में जीरो नंबर ऑफ पर्सन है, तो शिवम और जो पर्सन नाइक लाइक करता है उनके बीच में जीरो नंबर ऑफ पर्सन होने चाहिए। तो नाइक जो है थर्ड में तो आएगा नहीं क्योंकि थर्ड में तो वैकेंट है, तो इसीलिए नाइक कौन से फ्लोर में आ जाएगा, सेकंड फ्लोर में। तो नाइक सेकंड फ्लोर में आ गया यहाँ पर, ठीक है। अब सेकंड केस की बात करते हैं, चलिए अब सेकंड केस की बात करते हैं। सेकंड में शिवम जो है वो सेकंड फ्लोर में, ठीक है। अब शिवम सेकंड फ्लोर में है। अब मुझे एक बात बताओ, अमेरिकन ईगल और नाइक अगर कहीं ना कहीं नीचे में भी रखना है, शिवम के नीचे कोई ना कोई तो आएगा, अमेरिकन ईगल या नाइक। मुझे सिर्फ और सिर्फ कहाँ दिख रहा है, पूजा का एक ऐसा प्लेस दिख रहा है जहां पर अमेरिकन ईगल या फिर नाइक आ सकता है, ठीक है। मान लो यहाँ पर मैं रख देता हूं नाइक को पूजा की जगह, ठीक है। तो अमेरिकन ईगल को कहाँ रखना पड़ेगा, तो शिवम और पूजा के बीच में कितने हैं, एक पर्सन भानु। तो अमेरिकन ईगल और शिवम के बीच में भी एक पर्सन होना चाहिए, तो एक पर्सन कौन आएगा बीच में, जो फोर्थ में होगा, ठीक है, क्योंकि थर्ड तो वैकेंट है। तो शिवानी जो है वो क्या लाइक करेगी, अमेरिकन ईगल। क्लियर। अगर मैं पूजा के जगह अमेरिकन ईगल रख देता ना, तो नाइक जो है शिवानी के जगह तो नहीं आ सकती थी, क्योंकि शिवानी जो है नाइक लाइक नहीं करती, इसीलिए अमेरिकन ईगल ऊपर और नाइक जो है वो नीचे। अब देख लो दोनों ही केस में शिवम और शिवानी के बीच में same number of person, sorry Shivam और जो पर्सन अमेरिकन ईगल लाइक करते हैं उनके बीच में जीरो है, तो शिवम और नाइक जो लाइक करते हैं उनके बीच में भी जीरो। सेकंड केस की बात करें तो शिवम और पूजा के बीच में एक पर्सन है, क्योंकि वो पूजा नाइक लाइक करती एक पर्सन, तो शिवम और शिवानी जो अमेरिकन ईगल लाइक करती है उनके बीच में भी एक पर्सन है। क्लियर। तो same number of person. Sixth hint भी मेरा हो गया कंप्लीट। अब बचा कौन सा, तो वो है थर्ड।
थर्ड की बात करें तो आस्था और लुइस, जो भी पर्सन लाइक करता है लुइस, ठीक है, उनके बीच में चार पर्सन है। फर्स्ट केस की बात करूं, आस्था के लिए प्लेस कौन कौन सा है? आस्था एट्थ में आ सकती है, आस्था सिक्स में तो नहीं आ पाएगी क्योंकि यहाँ पर क्लियर लिखा था, आस्था कैंसिल कर दिया था मैं, और आस्था जो है वो सेकंड में आ सकती है। मान लो अगर आस्था जो है एट्थ में है, ठीक है, अगर मान लेते हैं भाई आस्था को मैं एट्थ में रख दूं, तो आस्था और जो भी पर्सन लुइस लाइक करते हैं उनके बीच में चार पर्सन, चार पर्सन कौन कौन से हो जाएंगे, तो आस्था है तो सेवेंथ में एक पर्सन, सिक्स में एक, दो पर्सन, फिफ्थ यहाँ पर तीन पर्सन और फोर्थ चार पर्सन। थर्ड तो वैकेंट है इसलिए यहाँ पर लुइस नहीं आ पाएगा, तो सेकंड में मुझे लुइस रखना पड़ेगा, बट यहाँ पर ऑलरेडी कौन है, नाइक, इसलिए आस्था एट्थ में नहीं आएगी। और अगर मैं आस्था को सेकंड में रख दूंगा तो लुइस को आना चाहिए एट्थ में, बट यहाँ पर ऑलरेडी कौन है, गुशी, इसीलिए फर्स्ट केस मेरा कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि आस्था और एलवी के लिए जगह नहीं है। सेकंड केस की अगर मैं बात करूं, देखिए सेकंड केस में आस्था को अगर मैं एट्थ में रख दूं, ठीक है, तो एट्थ में है आस्था, तो यहाँ पर एलवी किस में आएगा, तो एलवी जो है वो सेकंड फ्लोर में आ जाएगा, तो शिवम जो है वो लाइक कर सकता है एलवी। क्लियर। अगर मैं आस्था की बात करूं सिक्स में रख दूं तो सिक्स में आस्था तो आ नहीं पाएगी, और फोर्थ की अगर बात करूं, फोर्थ भी खाली है, तो फोर्थ में अगर आस्था को रख दूं मैं, तो देखो ऊपर भी जगह नहीं है एलवी के लिए, नीचे भी जगह नहीं, क्योंकि चार पर्सन उनके बीच में होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> तो इसका यही मतलब हुआ कि आस्था के लिए सिर्फ और सिर्फ एट्थ यहाँ पर फ्लोर में जगह होगा और कोई भी सब फ्लोर में जगह नहीं होगा आस्था के लिए। तो एक चीज फिक्स हो गया कि आस्था एट्थ में और एलवी जो है वो जो भी पर्सन लाइक करता है एलवी वो सेकंड फ्लोर में। तो हमने यहाँ पर आसानी से क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। अब बचा क्या, ये देखो दो पर्सन बच गए यहाँ पर, कौन कौन से पर्सन बचे हैं, तो एक पर्सन बच गया, देख लिए शिवम हो गया, हाँ, भाव्या और प्रिया, ये दोनों बच गए। भाव्या और प्रिया से रिलेटेड एक भी स्टेटमेंट नहीं था, इसीलिए इन लोग का पॉसिबिलिटी बन जाएगा। तो अगर भाव्या सिक्स में है तो प्रिया फोर्थ में, और अगर प्रिया सिक्स में है तो भाव्या फोर्थ में, क्योंकि इन लोग के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं, इसलिए इन लोगों की पॉसिबिलिटी बनेगी। अब इसमें एग्जाम अगर दिला रहे हैं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे भाई पॉसिबिलिटी बनेगा कि नहीं बनेगा, बट अगर आपने कॉन्फिडेंटली क्वेश्चन सॉल्व किया है, ठीक है, कॉन्फिडेंटली सॉल्व किया है, एक एक लाइन प्रॉपरली पढ़ पढ़ के सॉल्व किए हैं, तो यहाँ पर कंफ्यूज आप नहीं होंगे, आपको एक बार में पता चल जाएगा कि इनके बीच में पॉसिबिलिटी बनेगा। और बच क्या गया है, कौन सा यहाँ पर ब्रांड बच गया, तो यहाँ पर देख लेते हैं ब्रांड ह्यूज बॉस हो गया, लेकोस्टे हो गया, कैल्विन क्लाइन हो गया, एलवी हो गया, गुशी हो गया, नाइक हो गया, बचा क्या, हॉलिस्टर। तो हॉलिस्टर कौन लाइक करेगा, तो वो है अंकिता।
तो इस तरीके से यहाँ पर हम क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। इसी तरीके से आपको क्वेश्चन जो है सॉल्व करना है जब भी आप पीओ के mains mains लेवल के क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। इसी लेवल के क्वेश्चन सॉल्व करो और इसी लेवल के क्वेश्चंस की तैयारी करो। इससे डिफिकल्ट और भी हो सकते हैं क्वेश्चन, बट इससे इजी आपको क्वेश्चन नहीं मिलेगा। इससे इससे अगर लेवल कम अगर आप उम्मीद रख रहे हैं पीओ में आपको मिलेगा तो ऐसा नहीं है। ऐसे ही लेवल के क्वेश्चंस आपको सॉल्व करना है। क्वेश्चंस पढ़ते चलिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप पूरा क्वेश्चन पढ़ो, उसमें इंफॉर्मेशन लिखो, हिंट मत बनाओ, स्किप कर दो, ऐसा आप गलती नहीं करेंगे। क्लियर। जो यहाँ पर डायरेक्ट स्टेटमेंट है उसका हिंट बनाओ, सॉरी इनडायरेक्ट स्टेटमेंट है उसका हिंट बनाओ, जो डायरेक्टली हम पुट कर सकते हैं उसको डायरेक्टली आप पुट करिए। तो इसी तरीके से क्वेश्चंस यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो आप आसानी से क्वेश्चंस सॉल्व कर पाएंगे, कॉन्फिडेंटली क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे और एग्जाम में आप अच्छे मार्क्स स्कोर करके यहाँ पर अपना एग्जाम क्वालिफाई कर पाएंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my videos.